नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं सभी विटामिन के रासायनिक नाम, उन उनकी कमी से होने वाले कौन-कौन से रोग हैं, साथ ही हम उन विटामिन को किन-किन चीज़ों को खा करके या पी करके जो है प्राप्त कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ से बार-बार कमी से होने वाले रोग और उनका रासायनिक नाम ये पूछे जाते हैं, ठीक है, हर एक एग्जाम में, चाहे वो सेंट्रल का एग्जाम हो या फिर स्टेट का एग्जाम हो, ठीक है। तो इस, इस वीडियो को आप अंत तक देखिए और अगर वीडियो अच्छा लगे तब आप इस वीडियो को Like और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहला जो विटामिन आता है वो है विटामिन ए, और ये विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार-बार पूछा जाता है। विटामिन ए की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं? रतौंधी। और विटामिन ए कहाँ से हम लोग प्राप्त कर सकते हैं? तो गाजर, दूध, अंडा, फल, इन सभी चीज़ों से जो है हम लोग विटामिन ए प्राप्त कर सकते हैं। और विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है वो रेटिनॉल होता है। एक बार फिर से दोहरा देते हैं, विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल, विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सर आता है आपका विटामिन बी। अब ये विटामिन बी में बहुत सारे प्रकार हैं, जैसे vitamin B one, vitamin B two, इन सभी को हम लोग चेक करेंगे, देखेंगे। तो विटामिन बी वन का जो रासायनिक नाम होता है फ्रेंड्स वो होता है थायमिन। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज नहीं होना है, ध्यान से देखिएगा। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? थायमिन। विटामिन बी वन की कमी से होने वाली रोग कौन कौन से है? बेरी बेरी नामक रोग विटामिन बी वन की कमी से होता है। और विटामिन बी को हम लोग कैसे प्राप्त कर सकते हैं? तो मूंगफली खाकर, आलू खाकर, सब्जियां खा करके, इन सभी चीज़ों को खा करके हम लोग विटामिन बी वन प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला विटामिन आ जाता है आप लोगों का विटामिन बी में ही बी टू, ठीक है, vitamin B two. Vitamin B two का रासायनिक नाम है friends riboflavin. Vitamin B two का रासायनिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन। और इनके कमी से होने वाले रोग हैं त्वचा का फटना और किलोसिस। और विटामिन बी को टू को जो है हम लोग कैसे प्राप्त कर सकते हैं? तो अंडा, दूध, हरी सब्जियों को खा करके विटामिन बी टू प्राप्त कर सकते हैं। आगे आता है आप लोगों का विटामिन बी थ्री। तो विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या होता है? तो नियासिन होता है। नियासिन जो है विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है। इनकी कमी से होने वाले रोग मंदबुद्धि, बाल सफ़ेद होना, ठीक है, मंदबुद्धि और बाल सफ़ेद होना विटामिन बी थ्री के कारण होता है। और विटामिन बी थ्री को हम लोग कैसे प्राप्त कर सकते हैं? तो मांस खा करके, दूध पी करके, टमाटर से और मूंगफली से हम लोग जो है विटामिन बी थ्री प्राप्त कर सकते हैं और बाल का सफ़ेद होना और मंदबुद्धि को दूर कर सकते हैं, ठीक है। इसी में आ जाता है विटामिन बी वाला भाग में vitamin B five. Vitamin B five का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है पेंटोथेनिक अम्ल, ठीक है, पेंटोथेनिक अम्ल जो होता है विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम होता है।
और इनकी कमी से रोग होता है त्वचा में दाद, ठीक है, और पेलाग्रा, ठीक है, पेलाग्रा और त्वचा में दाद जो है ये होता है विटामिन बी फाइव की कमी से। अब इसे हम लोग कैसे प्राप्त कर सकते हैं विटामिन बी फाइव को? तो मांस खा करके, मूंगफली खा करके और आलू खा करके जो है विटामिन बी फाइव को पूरा कर सकते हैं। चलिए अगला है फ्रेंड्स विटामिन बी सिक्स। तो विटामिन बी सिक्स का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है पायरिडॉक्सिन, ठीक है। पायरिडॉक्सिन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है विटामिन बी सिक्स के बारे में। तो विटामिन बी सिक्स का जो रासायनिक नाम होता है पायरिडॉक्सिन होता है और इसकी कमी से होने वाला रोग है एनीमिया और त्वचा रोग, ठीक है। ये दो रोग होता है विटामिन बी सिक्स की कमी से। और विटामिन बी सिक्स को हम लोग कैसे प्राप्त कर सकते हैं? तो दूध पी करके, मांस खा करके और सब्जी खा करके। अगला आता है आपका फ्रेंड्स विटामिन बी सेवन, ठीक है, विटामिन बी सेवन। तो विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम है बायोटीन, बी सेवन का बायोटीन, बी सेवन का बायोटीन रासायनिक नाम है। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? लकवा, शरीर में दर्द, ये सभी होता है। और विटामिन बी सेवन को हम लोग कैसे प्राप्त कर सकते हैं? तो ईस्ट के द्वारा, गेहूं के द्वारा और अंडा के द्वारा, इन सभी के द्वारा जो है हम लोग विटामिन बी सेवन को प्राप्त कर सकते हैं। आगे आता है फ्रेंड्स आपका विटामिन का लास्ट एक और भाग है विटामिन बी ट्वेल्व। तो विटामिन बी ट्वेल्व का जो रासायनिक नाम है वो है आपका साइनोकोबालामिन, ठीक है, साइनोकोबालामिन इसका रासायनिक नाम होता है विटामिन बी ट्वेल्व का। और वहीं कमी की बात की जाए तो कमी से होने वाला रक्त होता है, रोग होता है रक्त क्षीणता रोग और पांडु रोग, ठीक है, ये दो रोग जो है बी ट्वेल्व की कमी से होता है। और साथ ही हम लोग बात करें विटामिन बी ट्वेल्व को प्राप्त करने का स्रोत तो है मांस, कलेजी खा करके और दूध पी करके जो है विटामिन बी ट्वेल्व का जो है विटामिन बी ट्वेल्व को प्राप्त कर सकते हैं। अगला आ जाता है फ्रेंड्स आप लोगों का विटामिन सी, ठीक है। तो विटामिन सी का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है एस्कॉर्बिक एसिड और उनकी कमी से होने वाला रोग है स्कर्वी, मसूड़ों का फूलना। इन सभी जो है विटामिन सी की कमी से इन सभी रोगों का उत्पन्न होता है। अब बात करें इनके स्रोत का, यानी कि विटामिन सी को प्राप्त करने का, तो विटामिन सी को हम लोग आंवला खाकर प्राप्त कर सकते हैं, नींबू खा करके, संतरा खा करके और नारंगी खा करके। जो खट्टे फल होते हैं फ्रेंड्स उनको खा करके हम लोग जो है विटामिन सी को प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है आप लोगों का विटामिन डी। तो विटामिन डी का जो रासायनिक नाम है फ्रेंड्स वो है कैल्सिफेरॉल, ठीक है, कैल्सीफेरॉल जो है विटामिन डी का रासायनिक नाम है। वहीं कमी से होने वाले रोग की बात करें तो रिकेट्स है और ऑस्टियोमलेशिया है, ठीक है, ऑस्टियोमलेशिया जो है ये कमी से होने वाले रोग हैं। और इनके स्रोत यानी विटामिन सी को, सॉरी डी को हम लोग कैसे प्राप्त कर सकते हैं, तो विटामिन डी को हम सूर्य के प्रकाश के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं, दूध के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं, अंडा के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है।
अगला आता है आप लोगों का विटामिन ई। तो विटामिन ई का जो रासायनिक नाम है फ्रेंड्स वो है टेकोफेरॉल। याद रखिएगा, विटामिन ई का रासायनिक नाम है टेकोफेरॉल और कमी से होने वाले रोग हैं नपुंसकता और बांध्यता। ठीक है, तो नपुंसकता जो होता है फ्रेंड्स वो विटामिन ई की कमी से ही होता है। ठीक है, और इसे हम लोग कैसे दूर कर सकते हैं, तो हरी सब्जी खा करके, मक्खन और दूध जो है पी करके। अगला और अंतिम आता है फ्रेंड्स विटामिन विटामिन के। तो विटामिन के का जो रासायनिक नाम होता है वो फ्रेंड्स होता है फिलोक्विनोन। ठीक है, फिलोक्विनोन जो है वो विटामिन के का रासायनिक नाम होता है और उसकी कमी से होने वाला रोग होता है रक्त का थक्का ना बनना। ठीक है, अगर आपके शरीर में विटामिन के की कमी हो जाए फ्रेंड्स तो रक्त का थक्का नहीं बनेगा। इसका मतलब हो गया फ्रेंड्स, अगर आपके शरीर में कहीं कट जाता है कोई भी भाग तो उसमें जो है ब्लीडिंग स्टार्ट रहेगा, यानी कि वो रुकेगा नहीं। ठीक है, ब्लीडिंग होते रहेगा। तो ये जो है विटामिन के की कमी से होता है। और इसे हम लोग कैसे दूर कर सकते हैं, तो टमाटर खा करके, हरी सब्जियां खा करके, दूध पी करके जो है विटामिन के को हम लोग दूर दूर कर सकते हैं। लगभग हर एक चीज़ में देखा जाए तो दूध जो है उसमें कॉमन है, दूध और हरी सब्जियां आप खाइए खूब, तो आपको जो है अधिकतर जो भी विटामिन की कमी है वो ख़त्म हो जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने आपको विटामिन से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चंस कराए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तब इस वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। आगे इसी तरह का इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।